सो, बहुत से लोगों को यह कन्फ्यूज़न रहता है कि क्या Stock market, क्या share market सच में प्रॉफिटेबल है या फिर नहीं। तो दोस्तों aaj ke es video me mai aapko apna portfolio शेयर करने वाला हूँ एंड आपको बताने वाला हूँ कि Stock market सच में प्रॉफिटेबल है या फिर नहीं है और किस केस में ये प्रॉफिटेबल है और आप कौन सी सावधानियाँ बरत सकते हैं जिसकी वजह से आप Stock market में सच में प्रॉफिटेबल बन सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको अपना portfollio दिखा देता हूँ। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर कुछ कंपनीज में स्टॉक में कुछ कंपनी के स्टॉक्स में मैंने अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मेरा जो करंट इन्वेस्टमेंट है वो है सात हज़ार दो सौ छियालीस रुपीज़ का मैंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है और जिसमें मुझे यहाँ पर अभी का जो करंट वैल्यू है वो है आठ हज़ार चार सौ तीन रुपया, यानी कि मुझे अभी टोटल ग्यारह सौ पचपन रुपीज़ का profit हो रहा है, जो कि फिफ्टीन परसेंट के आसपास निकल करके आता है। तो दोस्तों इस हिसाब से आप देखेंगे तो मैं अभी प्रॉफिटेबल हूँ, मैं अभी profit में हूँ। सो बट यहाँ पर एक बात ये भी है कि Stock market सच में प्रॉफिटेबल है, लेकिन यह उतना ही लॉस है जितना ये आपको profit दे सकता है, इससे ज़्यादा आपको लॉस भी ये दे सकता है। सो इसमें सावधानी ये होती है कि बहुत से लोगों का मानना है कि मैं यहाँ पर Stock market में आकर के एक दिन, दो दिन या तीन दिन में मैं यहाँ पर लाखों कमा लूँगा, या फिर मैं एक महीने या दो महीने में लाखों कमा लूँगा और मैं यहाँ पर पैसा लगा करके बस आज या कल या परसों में मैं डेली डेली अर्न करना चाहूँगा। तो ये अगर आपका, आपका, आपका भी थिंकिंग ऐसा ही है तो आप यहाँ पर इस पर प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते हैं, क्योंकि Stock market में प्रॉफिटेबल का राज यही है कि आप यहाँ पर एक अच्छी कंपनी में आप इन्वेस्ट करें। जी हाँ, Stock market को आप एज ए इन्वेस्टमेंट लें। जिस तरह आप एक प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो क्या आप प्रॉपर्टी को आप यहाँ पर ये सोच के तो नहीं खरीदते हैं कि मैं आज इसको लूँगा और कल मैं सेल कर दूँगा या फिर मैं वन मंथ या दो मंथ बाद सेल कर दूँगा। जी नहीं, एक नॉर्मल पर्सन एक अच्छी जगह एक प्रॉपर्टी खरीदता है और वो बस एनालिसिस करता है कि वो जगह ठीक है, उस पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। उन सभी चीज़ों को एनालिसिस करके एक अंदाज़ा लगाता है कि हाँ, इस प्रॉपर्टी को लेने के बाद मुझे profit होगा, आज नहीं तो कल मैं अगर इसको सेल नहीं करूँगा तब भी मुझे यहाँ पर प्रॉफिटेबल मैं रहूँगा। तो कुछ इस तरह से आपको भी यहाँ पर Stock market में बस आपको यही करना है, यहाँ पर आपको अच्छी कंपनीज के स्टॉक को फाइंड करना है। अच्छी कंपनी से मेरा मतलब ये है कि कुछ ऐसी कंपनियाँ जो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है मार्केट में, जिसका डेफ्ट भी कम हो, कर्जा भी उसके ऊपर कम हो, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो आपको ध्यान में देने होते हैं। सो ये ज़्यादा उतना टेंशन वाला भी फैक्टर नहीं है। सो आप सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपके नज़र में जो भी अच्छा ब्रांड है, जो भी आपको अच्छा लगता है और जिसको जिसके ऊपर आपका ट्रस्ट है कि नहीं ये कंपनी लॉन्ग टर्म में रन करेगी, आप सिंपली उस पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि आ, मैं आपको रिकमेंड तो नहीं करूँगा, बट हाँ मैं आपको बस बताने के लिए मैं आपको बता सकता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं भारती एयरटेल, जो कि एयरटेल का, आ, का एक स्टॉक्स है, एयरटेल कंपनी का स्टॉक है। सो ये भी कंपनी एक अच्छी है, मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, बस मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ।
और उसके साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं टाटा स्टील का भी है, जो कि टाटा का है, ये भी एक अच्छी खासी कंपनी है। सो आप सिंपली यहाँ पर उन कंपनीज में इन्वेस्ट करें जिस पर आपको ट्रस्ट है, जो आप देख रहे हैं कि ये कंपनी लॉन्ग रन से लंबे टाइम से वर्क कर रही है। सो आप उन कंपनी में इन्वेस्ट करें और उसके बारे में थोड़ी बहुत डिटेल्स निकाल करके उसमें उतना ही पैसा लगाएं जितना कि आप रिस्क ले सकते हैं। सो मेरे केस में अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मैंने यहाँ पर सिर्फ एक ही स्टॉक में पैसा लगा लगाया हुआ नहीं है, मैंने यहाँ पर तीन स्टॉक में पैसा लगा रखा है। सो आपको यहाँ पर करना ही है कि जब भी आप Stock market में इन्वेस्टमेंट करें तो आप यहाँ पर अपना portfolio डाइवर्सिफाइड कर दें। जी हाँ, आपको यहाँ पर एटलीस्ट फाइव स्टॉक्स में अपना पैसा लगाना है, क्योंकि बाय चांस अगर आपका कोई कंपनी किसी तरह का प्रॉब्लम हो जाती है, मान लीजिए आपने पाँच कंपनी में पैसा लगा रखा है ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट करके, सो मान लीजिए आपका यहाँ पर किसी एक कंपनी आपके बहुत ही ज़्यादा कोई कंडीशन उसमें ख़राबी आ गई, मान लीजिए वो पैसा आपका पूरी तरह से डूब गया, ऐसा तो होता नहीं है बट जनरली मैं आपको बता रहा हूँ, मान के चलिए आपका वो पैसा एक कंपनी में डूब गया, बट यहाँ पर आपका जो चार कंपनीज में जो आपने पैसा लगाया हुआ है उन चार कंपनी का जो रिटर्न आएगा, जो profit आएगा, उन profit के साथ आपका जो लॉस है वो भी रिकवर हो जाएगा। बट अगर आप वहीं पर सिर्फ एक ही स्टॉक में पैसा लगाते हैं तो ऐसे में आप या तो बहुत ज़्यादा लखपति बन सकते हैं, या फिर आप बहुत अच्छा खासा अर्न कर लेंगे, या फिर आप अपना पूरा इन्वेस्टमेंट डुबा देंगे। इनमें से दो ही बात आपके सामने में आएगी। सो बस ये कुछ फॉर्मूलेस होते हैं, कुछ तरीका होता है जिसको फॉलो करके आप Stock market में सक्सेसफुल बन सकते हैं। और अगर आप Stock market में आ रहे हैं तो ये बिल, ये बिल्कुल ना सोचें कि मैं आज यहाँ पर पैसा लगा करके कल परसों तरसों या एक महीने बाद अच्छा खासा profit निकालूंगा, ये सोचकर आप बिल्कुल ना आए, क्योंकि अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल ऐसा नहीं कर पाएंगे। जी हाँ, बहुत से लोग ऐसे हैं जो भी कि Stock market में डेली पैसा अर्न भी करते हैं। जी हाँ, ऐसे भी लोग हैं, बट वो लोग उन लोगों का ऐसा करने के पीछे में कई सालों की मेहनत है, चार साल, पाँच साल, छः साल, कई सालों तक वो लोग मेहनत करते हैं और कई सालों तक उनका कितना पैसा डूबता है और उसके बाद जो एक्सपीरियंस मिलता है उस एक्सपीरियंस के बेस पर वो लोग trading करते हैं। बट वहीं अगर आप बिना किसी एक्सपीरियंस के, बिना किसी नॉलेज के आकर के यहाँ पर इस trading स्टार्ट कर देंगे तो ऐसे में आपका लॉस होने का चांसेस है। सो कुछ इस तरह से मैंने भी स्टार्टिंग में यहाँ पर मैं यहाँ पर आया था तो मैं भी पहले यहाँ पर इंट्राडे भी मैंने किया, यानी कि एक दिन profit, एक दिन स्टॉक लेकर के एक ही दिन सेल किया, उसको भी मैंने ट्राई कर रखा है, मैंने ऑप्शन भी ट्राई कर रखा है और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने ट्राई की और उसके साथ ही साथ मैंने स्विंग trading भी मैंने की, जिसमें मैं कुछ स्टॉक्स को परचेज कर करता था और उसको एक मंथ या दो मंथ बाद सेल कर देता था। बट यहाँ पर मैंने देखा कि लॉन्ग टर्म में मुझे लॉस ही हो रहा है, लॉन्ग टर्म में मैं profit में नहीं रहता हूँ। सो लास्ट में मैंने डिसीजन डिसीजन ये लिया कि मैं यहाँ पर अपना एक छोटा सा अमाउंट यहाँ पर लगाता हूँ एंड उसको मैं यहाँ पर देखता हूँ कि वो उसका क्या कंडीशन रहता है। सो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक छोटा सा अमाउंट यहाँ पर लगा दिया है एंड आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं भी यहाँ पर profit में हूँ। तो इसमें आप इस तरह से आप अपना profit निकाल सकते हैं।
सो Stock market के ऊपर बात करने के लिए बहुत सारी बातें हैं, इसको समझने के लिए बहुत सारे चीज़ों को समझना पड़ता है। और मेरे पास जितना भी नॉलेज है, जो भी छोटी मोटी नॉलेज है, मैं आप सभी लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा अगले आने वाले किसी वीडियोज़ में। तब तक के लिए गुड बाय।